और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बाबा जान का आस्थान मुबारक है। तो दोस्तों जैसे आप ऊपर आएंगे नीचे से तो ये रास्ता से। असल दोस्तों फाइनली मैं दरगाह शरीफ के पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया और अभी मैं पीछे साइड हूँ। तो पीछे साइड का कुछ ऐसा नज़ारा है। ये Nalasopara का ब्रिज है, ईस्ट वेस्ट का ब्रिज है। तो यहाँ से आपको रास्ता है, एक राइट साइड गया है और एक लेफ्ट साइड ये अंदर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अस्सलाम वालेकुम, बंदा नवाज Shahnawaz नए ब्लॉग को लेकर फिर से आपके खिदमत में हाजिर है। दोस्तों आज मैं आपको लेके आया हूँ महाराष्ट्र पालघर के Nalasopara के सरजमीन पे दो अल्लाह के वली एक पहाड़ी के ऊपर आराम फरमा रहे हैं। तो आपको मैं बाबा जान का ज़ियारत कराऊंगा और जो भी जानकारी हिस्ट्री हमें मिलेगी, बाबा जान के आस्थाने पे आप कैसे आ सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें। तो माशाअल्लाह दोस्तों फाइनली मैं इस जगह पे पहुंच गया और यही पहाड़ी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे बाबा जान का आस्थान मुबारक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बच्चे लोग यहाँ पे पतंग उड़ा रहे हैं। ये देखिए बच्चे लोग यहाँ पे पतंग उड़ा रहे हैं। तो माशाअल्लाह दोस्तों आप देख सकते हैं ये बाबा जान का बुलंद दरवाज़ा है और यहाँ से आपको आगे की ओर जाना है। तो ये रास्ता यहाँ से ऐसा जाके ऐसा घूमते हुए फिर ये बाबा जान के आस्थाने पे जाता है। चलते हैं आपको सीढ़ी से बाबा जान के आस्थाने पे लेके चलते हैं। आपको मैं बताया कि यहाँ पे दो अल्लाह के वली आराम फरमा रहे हैं। तो यहाँ पे हज़रत मोहम्मद हज़रत हाजी मोहम्मद कुट्टी शाह बाबा और यहाँ पे आप देखिए हज़रत इसहाक शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह आराम फरमा रहे हैं। तो चलते हैं आपको बाबा जान का ज़ियारत कराते हैं। तो दोस्तों जैसे आप ऊपर आएंगे नीचे से तो ये रास्ता से ऐसा ऊपर की ओर आना है। ऊपर आएंगे तो कुछ ऐसा नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं ये सीढ़ी से मैं ऊपर की ओर आया हूँ और यहाँ से आपको Nalasopara west का व्यूज़ कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अभी ठंडी का मौसम है तो थोड़ा थोड़ा कोहरा भी दिख रहा है इस जगह पे, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे है बाबा जान का आस्थान मुबारक। आएंगे तो दूसरा गेट आपको ऐसा कुछ देखने को मिलेगा और फिर यहाँ से आपको अंदर की ओर जाना है।
दोस्तों।
फाइनली मैं दरगाह शरीफ के पहाड़ी के ऊपर चढ़ गया और अभी मैं पीछे साइड हूँ। तो पीछे साइड का कुछ ऐसा नज़ारा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पीछे साइड एक बहुत बड़ी टाकी है और पीछे साइड यहाँ पे बाथरूम के लिए और इस्तिंजा के लिए भी आपका आप, आप सभी के लिए इंतजामात है। और ऊपर आएंगे तो पीछे साइड कुछ ऐसा नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। तो चलते हैं सबसे पहले आपको मैं वज़ू खाना दिखाता हूँ और उसके बाद फिर आपको बाबा जान का ज़ियारत कराऊंगा। तो यहाँ पे दो बाबा जान आराम फरमा रहे हैं। तो चलते देखते हैं सबसे पहले कौन से बाबा जान का यहाँ पे ज़ियारत कर सकते हैं।
जब आप दरगाह से गेट से जब आप अंदर की ओर एंट्री मारेंगे तो यहाँ पे राइट साइड आपकी आप सभी के लिए वज़ू खाना बनाया गया है, तो यहाँ पे आप वज़ू कर सकते हैं, फिर बाबा जान का ज़ियारत कर सकते हैं। तो फाइनली वज़ू कर लिया है और दरगाह के पास आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत यहाँ पे मस्जिद भी है जहाँ पे पाँच वक्ता नमाज भी होती है और जुमे का भी नमाज यहाँ पे पढ़ाई जाती है। तो ये दरगाह शरीफ के नाम पे बाबा जान का जो Hazrat ishak shah baba के नाम पे ही ये मस्जिद भी है। चलते हैं आपको पहले बाबा जान का ज़ियारत कराते हैं। तो माशाल्लाह दोस्तों, जब आप दरगाह शरीफ के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको राइट साइड यहाँ पे चचा जान का देख सकते हैं दुकान है। तो यहाँ पे आपको फूल, चादर, इतर वगैरह सारा चीज़ आपको यहाँ पे ही मिल जाएगा, बाहर से लाने की आपकी आपको ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले अगर आपको ज़ियारत करना है तो सबसे पहली सलामी आपको Hazrat ishak shah baba को सलामी देना है, फिर दूसरे दरगाह शरीफ पे जाना है। तो चलते हैं आपको मैं पहले बाबा जान का Hazrat ishak shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराता हूँ। माशाल्लाह दोस्तों, अभी मैं आपको ज़ियारत कराने जा रहा हूँ Hazrat ishak shah baba रहमतुल्लाह अलैह का। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं बाबा जान का ये गुम्बज मुबारक, काफ़ी खूबसूरत गुम्बज मुबारक है ये बाबा जान का। माशाल्लाह आपको ये गुम्बज देख के क्या याद आ रहा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलते हैं आपको मैं अभी अंदर चल के बाबा जान का ज़ियारत कराता हूँ। माशाल्लाह दोस्तों, अभी आप ज़ियारत कर रहे हैं Hazrat ishak shah baba रहमतुल्लाह अलैह का। तो माशाल्लाह दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे बाबा जान का चिराग मुबारक है और अपने बाबा जान का ज़ियारत किया। तो माशाल्लाह हम बाबा जान के आस्थाने पे यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत ही झूमर देख सकते हैं। सुभान अल्लाह माशाल्लाह। तो बाबा जान का बहुत ही खूबसूरत आस्थाने मुबारक है। तो आपके मन में जो भी तमन्ना है, जो भी मुरादें हैं, आप बाबा जान से मांग सकते हैं, इंशाअल्लाह आपकी वो हर एक मुरादें पूरी होगी। माशाल्लाह आप देख सकते हैं यहाँ पे बाबा जान का नगाड़ा है जो अभी असर के वक्त बजेगा। तो आपको मैं नगाड़ा और लुबान का भी वीडियो शेयर करूँगा, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलते हैं अभी आपको मैं दूसरे दरगाह शरीफ पे जाते हैं, वहाँ पे सलामी आपको दिलाते हैं हज़रत हाजी कुट्टी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह का। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं यहाँ पे अगरबत्ती वगैरह अगरबत्ती वगैरह यहाँ पे आके आप जला सकते हैं।
यहाँ बाहर बाहर का निकाल, यहाँ बाहर का निकाल।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं लोग यहाँ पे मन्नत के धागे वगैरह डालते हैं। और माशाल्लाह आप यहाँ से देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत मंजर यहाँ पे है, आपको देखने को मिलेगा।
यहाँ से आपको पूरा Nalasopara एरिया का, वेस्ट एरिया का और ईस्ट एरिया का भी यहाँ से आपको सारा मंजर देखने को मिलेगा। तो बाबा जान का आस्थान मुबारक एक पहाड़ी के ऊपर है। और चलते हैं अभी आपको मैं Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराते हैं। माशाअल्लाह इस दरगाह शरीफ पे आया मुझे बहुत ही सुकून मिला और बहुत ही खूबसूरत मंजर यहाँ का है माशाअल्लाह। तो दोस्तों आपने hazrat ishak shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराया किया और अभी मैं आपको लेके आया हूँ हज़रत हाजी मोहम्मद कुट्टी शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह के आस्थान मुबारक पे। तो अभी आप ज़ियारत कर रहे हैं Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का। माशाअल्लाह दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का चिराग मुबारक और यहाँ पे आप बाबा जान का ज़ियारत कर रहे हैं Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का। तो बहुत दूर दूर बहुत दूर दूर से ज़ायरीन आते हैं और बाबा जान का ज़ियारत करा करते हैं। माशाअल्लाह आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत मंजर है बाबा जान का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो माशाअल्लाह दोस्तों आपको मैं hazrat ishak shah baba और Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराया। और अभी मगरिब का वक्त हो गया है, तो मैं अभी बाबा जान के आस्थाने के करीब मस्जिद है, तो नमाज़ पढ़ के फिर मैं आपको यहाँ का लोबान और नगाड़े का भी वीडियो एक्सप्लोर करूँगा। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। तो माशाअल्लाह दोस्तों आपको hazrat ishak shah baba और Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराया। और आप अभी भी देख सकते हैं कि आप लोग यहाँ से आप देख सकते हैं कि नीचे से लोग अभी असर के बाद भी ऊपर आ रहे हैं। तो काफ़ी ज़ायरीन बाबा जान के आस्थाने पे आते हैं। माशाअल्लाह दोस्तों आपको hazrat ishak shah baba और Hazrat kutti shah baba रहमतुल्लाह अलैह का ज़ियारत कराया और साथ ही साथ आपको यहाँ पे बाबा जान का नगाड़ा और लोबान का भी वीडियो एक्सप्लोर किया। तो बाबा जान का यहाँ पे उर्स मुबारक मुहर्रम के दस तारीख को यहाँ पे बाबा जान का गुस्ल होता है और ग्यारह तारीख को संदर, लंगर और कवाली का प्रोग्राम रखा जाता है। एक दिन का उर्स होता है।
ये Nalasopara का ब्रिज है, ईस्ट वेस्ट का ब्रिज है। तो यहाँ से आपको वेस्ट में जाना है और बाबा जान का आस्थाने मुबारक यहाँ से भी आपको दिख जाएगा, ये सामने आप देख सकते हैं। तो चलते हैं, मैं आपको आगे लेके चलता हूँ। ये ब्रिज से जब आप नीचे उतरेंगे तो ऐसा कुछ नज़ारा देखने को मिलेगा। जब आप आगे आएंगे तो यहाँ पे आपको राइट साइड पार्किंग मिलेगा, जिसमें आप देख सकते हैं बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी है। तो ऐसा ही सीधा सीधा फिर आपको यहाँ से आगे की ओर चलना है।
जब आगे।
की ओर आएंगे तो ऐसा कुछ नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दो रास्ता है, एक राइट साइड गया है और एक लेफ़्ट साइड ये अंदर की ओर गया है। तो ऐसा कुछ नज़ारा आपको देखने को मिलेगा और यहाँ से आपको फिर धीरे धीरे करके आगे की ओर बढ़ना है। तो मसला दोस्तों आप देख सकते हैं ये बाबा जान का बुलंद दरवाज़ा है और यहाँ से आपको आगे की ओर जाना है। तो ये रास्ता यहाँ से ऐसा जाके ऐसा घूमते हुए फिर ये बाबा जान के आस्थाने पे जाता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।